हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम b.ed का जो entrance exam होने वाला 2022 में, उसके हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो कि 2022 में आपके क्वेश्चन में जरूर पूछे जाएंगे आपके entrance exam में। चलिए हम क्वेश्चन देखते हैं। तो आज के इस वीडियो में जो हमारे हिंदी के टॉपिक्स हैं, हिंदी के चैप्टर वन है भाषा तथा व्याकरण, जिसके हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चूज करके यहाँ पे लिखे हुए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर टोटल हम 15 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये हमेशा ही रिपीटेड क्वेश्चन है, हर साल ये आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये 2-3 साल में जरूर रिपीट होते हैं क्वेश्चन, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। चलिए हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। तो इस वीडियो में हम 15 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो या फिर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको UP b.ed से related UP b.ed entrance exam 2022 के जितने भी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे कुछ हम डिस्कस करेंगे। और आपको UP b.ed से रिलेटेड इसमें वर्ग, कला वर्ग या फिर कॉमर्स साइड से हों तो सभी स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। चलिए हम देखते हैं क्वेश्चन। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं यहाँ पर। तो आप भी इन सभी क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश करना। अगर आप इन क्वेश्चन के आंसर देने दे देते हैं तो आप बहुत ही अधिक मार्क्स गेन करेंगे 2022 में। चलिए हम देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी भाषा का कौन सा रूप मानक हिंदी के रूप में स्वीकार किया गया है? तो ये क्वेश्चन UP b.ed 2013 में पूछा गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑप्शन ए है पूर्वी हिंदी, ऑप्शन बी है पहाड़ी हिंदी, ऑप्शन सी है खड़ी बोली, ऑप्शन डी है पश्चिमी हिंदी। तो हिंदी भाषा का जो खड़ी बोली है वो हिंदी के रूप में स्वीकार किया गया है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं next question, question number two. देख सकते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू, हिंदी की कितनी उपभाषाएं हैं? ऑप्शन ए तीन, ऑप्शन बी चार, ऑप्शन सी पाँच, ऑप्शन डी छः। तो हिंदी की पांच उपभाषाएं होती हैं। तो हम आपको बता दें, पहला है राजस्थान हिंदी, राजस्थानी हिंदी, दूसरा है पश्चिमी हिंदी, तीसरा है पूर्वी हिंदी, चौथा है बिहारी हिंदी और पांचवा है पहाड़ी हिंदी। तो क्वेश्चन नंबर हमको पूछा गया था कितनी उपभाषाएं होती है, तो पांच उपभाषाएं होती है। हमने आपको बता दिया कौन कौन से। चलिए देखते हैं next question, question number three. देख सकते हैं यहाँ पर संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौवालीस ए के अनुपालन में भारत के राष्ट्रपति ने राज्यसभा आयोग का गठन कब किया था? ये क्वेश्चन UP b.ed 2011 में पूछा गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर इस और ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है 1960 में, ऑप्शन बी है 1955 में, ऑप्शन सी है 1965 में, ऑप्शन डी है 1970 में। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा 1955 में। अब देखते हैं next question, question number four है, हिंदी शब्द किसका दिया हुआ है? ये क्वेश्चन पूछा गया है UP b.ed 2011 में। ऑप्शन ए आर्यों का, ऑप्शन बी है ईरानियों का, ऑप्शन सी है यूनानियों का, ऑप्शन डी है तुर्कों का। तो क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, यानी हिंदी शब्द है वो ईरानियों का दिया हुआ है। देखते हैं next question, question number five है, पंजाबी भाषा की लिपि क्या है? ऑप्शन ए है देवनागरी, ऑप्शन बी है गुरुमुखी, ऑप्शन सी है अपभ्रंश, ऑप्शन डी है संस्कृत। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा गुरु गुरुमुखी। पंजाबी भाषा की जो लिपि है वो गुरुमुखी है। अब देखते हैं next question, question number six. आप देख सकते हैं यहाँ पर हिंदी किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रभाषा कहलाई? तो ये क्वेश्चन पूछा गया था UP b.ed 2010 में। ऑप्शन ए है तीन सौ तिरालीस, ऑप्शन बी है तीन सौ छियालीस, ऑप्शन सी है तीन सौ छप्पन, ऑप्शन डी है तीन सौ साठ। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। हिंदी तीन सौ छिया, तीन सौ तिरालीस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रभाषा कहलाई। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। देखते हैं next question, question number seven देख सकते हैं यहाँ पर, हिंदी भाषा को राजभाषा कब घोषित किया गया? ऑप्शन ए है चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को, ऑप्शन बी है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, ऑप्शन सी है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन डी है ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ पचपन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, चौदह दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी भाषा को राजभाषा घोषित किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। देखते हैं next question, question number eight देख सकते हैं यहाँ पर, संस्कृत भाषा के पहले कौन सी भाषा थी? संस्कृत के पहले यानी कौन सी भाषा, कौन सी भाषा बोली जाती थी? ऑप्शन ए है पाली, ऑप्शन बी है मगधी, ऑप्शन सी है प्राकृत, ऑप्शन डी है हिंदी। तो क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्राकृत। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन देख, देख सकते हैं यहाँ पर है, हिंदी की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? ऑप्शन ए है लौकिक संस्कृत, ऑप्शन बी है वैदिक संस्कृत, ऑप्शन सी है शौरसेनी अपभ्रंश, ऑप्शन डी है मगधी। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शौरसेनी अपभ्रंश। अब देखते हैं next question, question number ten है, अरबी भाषा का कौन सा शब्द है? ऑप्शन ए नमाज, ऑप्शन बी दीदार, ऑप्शन सी गुनाह, ऑप्शन डी गवाह। तो अरबी भाषा में अगर कुछ भी हिंदी में बोलते हैं पाप, तो को हिंदी को अरबी भाषा में बोलते हैं, हिंदी शब्द में बोलते हैं पाप, और पाप को ही अरबी भाषा में बोलते हैं गुनाह। तो क्वेश्चन नंबर टेन का ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, अरबी भाषा जो है वो गुनाह है। तो क्वेश्चन नंबर टेन का ऑप्शन सी इसका राइट आंसर था। देखते हैं next question, question number eleven, Saraswati Patrika के संपादक कौन थे? Option A Shyam Sundar Das, option B Mahavir Prasad Dwivedi, option C Ramchandra Shukla, option D Pratap Narayan Mishra. तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, महावीर प्रसाद द्विवेदी सरस्वती पत्रिका के संपादक थे। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अब देखते हैं next question, question number twelve, rickshaw किस भाषा का शब्द है? ऑप्शन ए चीनी, ऑप्शन बी रूसी, ऑप्शन सी जापानी, ऑप्शन डी जर्मनी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, रिक्शा जापानी भाषा का शब्द है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। देखते हैं next question, question number thirteen है, अंग्रेजी शब्द ड्राफ्ट ड्राफ्टिंग का भारत सरकार द्वारा स्वीकृत हिंदी अनुवाद होगा। ऑप्शन ए टिप्पण, ऑप्शन बी आरोपण, ऑप्शन सी प्रस्ताव, ऑप्शन डी प्रारूपण। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रारूपण। अब देखते हैं next question, question number fourteen, शब्द किसे कहते हैं? ऑप्शन ए एक या एक से अधिक सार्थक वर्ण समूह को, ऑप्शन बी एक या एक से अधिक वर्णों के मेल को, ऑप्शन सी ध्वनि की छोटी इकाई को, ऑप्शन डी भाषा की सबसे छोटी इकाई को। तो आप इसका आंसर बता सकते हैं कमेंट में अगर आपको इसका आंसर मालूम है। चलिए आप सोच के बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। चलिए हम बता देते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का वो ऑप्शन ए होगा, एक या एक से अधिक सार्थक वर्ण समूह को शब्द कहते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, महाराष्ट्र में किस भाषा का प्रयोग अधिक होता है? ऑप्शन ए अंग्रेजी, ऑप्शन बी है हिंदी, ऑप्शन सी है मराठी, ऑप्शन डी है मैथिली। तो इस क्वेश्चन का आप आंसर जानते ही होंगे कि मराठी सबसे ज़्यादा कहाँ बोला जाता है, तो चलिए हम आपको बता देते हैं, महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा मराठी बोली जाती है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस वीडियो में हमने फिफ्टीन क्वेश्चन डिस्कस किए। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो और सारे क्वेश्चन इंटरेस्टिंग थे और ये हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं क्वेश्चन। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। इस चैनल पर आपको लगातार ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम डिस्कस कराएंगे जो कि इंटरेस्ट आपके बीएड entrance exam 2022 में आपको काफ़ी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो इस चैनल पर आपको हिंदी जितने भी सारे टॉपिक्स हैं सभी के प्रथम प्रश्न पत्र हो, सेकंड प्रश्न पत्र हो, जनरल नॉलेज, सामान्य ज्ञान, हिंदी, सारे ही हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे इसमें लगातार। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगर आपके मन में और कोई क्वेश्चन है या किसी आप स्पेशल टॉपिक पर वीडियो पाना चाहते हैं तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। हम नेक्स्ट वीडियो उसी टॉपिक पर लेके आएंगे। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में।